अमास के इसराइल पर हमला करने के बाद इसराइल ने गाजा पर चड़ाई कर दी थी जिससे आग बबूला हुए यमन के हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में ऐसा तांडव मचाया कि इस रूट से होने वाला वैश्विक व्यापार ठप तो पड़ा ही साथ ही हूतियों न अमेरिका को भी नाको चने चबवा दिये अमेरिका ने हूति पर लगाम लगाने के लिए करीब दस देशों के साथ मिलकर ऑपरेशन प्रॉस्परिटी गारजियन शुरू किया लेकिन थोड़े वक्त में ही उसकी भी हवा निकल गई और उसके बाद अमेरिका और ब्रिटेन ने साथ मिलकर कई बार हूति के हथियार डीपो पर हमला करके उसे कमजोर करने की कोशिश की लेकिन उससे हूति और भी ज्यादा आकरामक होकर लाल सागर से आगे हिंद महा सागर समेत अरब सागर तक अपनी लंबी दूरी की मिसाइलों से हमला करने लगा उसके इन हमलों से लाल सागर से गुजरने वाले व्यावसाइक जहाजों ने तौबा कर ली और अब अमेरिका ने 16 अक्टूबर 2024 को यमन के भीतर हूती के 5 अंडर ग्राउंड हतिया डीपो पर एक बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की अमेरिका ने ये हमला अपने B2 स्टेल्थ बॉंबर से किया अमेरिका ने ये हमला ब्रिटेन के साथ मिलकर किया था हूती पर नकेल कसने के लिए बाइडन को अपना सबसे ताकतवर हतियार उतारना पड़ा लेकिन ऐसा लगता है कि अमेरिका की ये कोशिश भी बेकार हो गई है क्योंकि हूती ने शुक्रवार यानी 18 अक्टूबर 2024 को अरब सागर से गुजर रहे मेगालो पोलिस जहाज पर ड्रोन अटेक किया है हूती ने दावा किया कि उसका ये हमला सक्सेस्फुल रहा है खाले फिलिस्तीन के बंदर गाहों में प्रवेश पर लगे हूती के प्रतिबंद का उल्लंगहन करने के लिए निशाना बनाया गया अफदती अल्गवात अल्मसलछत येमनी तु बावनि लाह तावाला अमलियत से इदाफ लिसफीनत मेग अबुलस फिल बहर लारबी वजलिक बाद इन ताइरात मुसयरा वगद हगगती अल्मलियत अहदाफ़ा बनजाह बफदल लाह वनुफदती अल्मलिया मिन गिबली सिलाह लजविल मुसयर फिल गुवाति अल्मसलछत येमनीया अलैसीजी से मिले डेटा के अनुसार माल्टा के ज्छंडे वाला कंटेनर जहाज मेगालो पोलिस अभी ओमान के सलाला बंदरगाह की तरफ बढ़ रहा है इस जहाज पर हमले के साथ ही हूती के मुखिया अब्दुल मलिकल हूती ने हमास के चीफ याया सिन्वार की मौत पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि यदि इसराइली शत्रू ये मानते हैं कि सिन्वार की शहादत से गाजा में प्रतिरोध मौर्चा ध्वस्त हो जाएगा या उसके लड़ा के हतोच साहित हो जाएंगे तो वे भ्रम में हैं सैयदल हूती ने आगे कहा कि हमास एक आंदोलन जो अपनी स्थापना के बाद से ही द्रण और समर्पित रहा है अपने संस्थापक और कई प्रमुख निताओं की शहादत के बावजूद डगमगाया नहीं है अब्दुल मलिक अल हूती ने कहा कि हमास कभी भी प्रतिरोध का जंडान नहीं छोड़ेगा युद का मैदान नहीं छोड़ेगा या आत्म समर्पण नहीं करेगा आपको बता दे कि लाल सागर में हूती के हमलों से पूरी दुनिया की शिपिंग इंडस्री चर मरा गई है एक अनुमान के मताबिक इस रूट पर एक साल में करीब एक ट्रिलियन डॉलर का सामान होकर गुजरता है लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को हमास के गाजा पर हमले के बाद से ही ये रूट पूरी तरह से ठप पड़ गया है हूती का दावा है कि उसने गाजा युद शुरू होने के बाद से अभी तक 100 से ज्यादा मालवाख जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है जबकि एक जहाज अभी भी हूती की कैद में है इसके अलावा हूती के हमलों में दो जहाज लाल सागर में समा चुके है